चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे NSDL PAN service लेकर के आप अपने कस्टमर का ई के वाई सी के माध्यम से mobile se Pan Card बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, लाइव आपको मैं करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ भी देख सकते हैं, जैसे हम e kyc pan के ऊपर क्लिक किए, उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल करके आ जाते हैं। एप्लीकेशन टाइप के ऊपर इंडियन सिटीज़न सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ हमारे सामने ऑप्शन आ जाते हैं कैटेगरी का, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ हम इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। आधार बेसिक आधार कार्ड के ऊपर कस्टमर का जो नाम है यहाँ नाम टाइप करेंगे, उसका डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे, जेंडर टाइप करेंगे, जो भी उसका जेंडर है सेलेक्ट करने के बाद उसका मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ हमें सबसे नीचे physical and e PAN card के ऊपर टिक करना है, I agree पे क्लिक करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा प्रोसेस लेंगे, प्रोसेस होने तक हमें वेट करना है। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाते हैं। तो यहाँ आधार कार्ड नंबर हमें फिल करना है। कस्टमर का आधार नंबर डालने के बाद यहाँ हम टाइटल पे क्लिक करके टाइटल उनका सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद उसका surname, first name, middle name ये जैसे ही डालेंगे उसका डेट ऑफ बर्थ, जेंडर आ जाएंगे। सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल ओके कर देना है। उसके बाद फिर से हमारे सामने इस तरह का पेजेस आ जाते हैं, सब हमें चेक करना है। फिर नेक्स्ट के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। फिर इस तरह का ऑप्शन आ जाते हैं। अपने जो है Pan Card के ऊपर मदर्स नेम रखना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। और यहाँ फादर्स नेम आपको टाइप कर लेना है, ठीक है। एक बार फिर से टाइप करने के बाद यहाँ आपको अगर सैलरी है या फिर जो भी है, हमेशा यहाँ नो इनकम के ऊपर क्लिक करना चाहिए। करने के बाद यहाँ कंट्री कोड डालने के बाद सब कुछ प्लेस वगैरह सब डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएंगे। इंडिया सिटीज़न यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप यहाँ अपना जो है एरिया कोड, एओ कोड यहाँ डाल करके कंफर्म पे क्लिक करेंगे। पूरी तरह से यहाँ से सब कुछ चेक करने के बाद देख सकते हैं पूरी तरह से आपका सब ठीक है। उसके बाद सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाते हैं कंफर्म का, तो यहाँ से कंफर्म पे हमें क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ से कंफर्म के ऊपर टिक करना है और जैसे ही फॉर्म सक्सेसफुली करके ऑप्शन आ जाते हैं। चलिए हम यहाँ अपना कैमरा ओपन करके आपको दिखा देते हैं लाइव कि यहाँ लाइट जल रहा है या नहीं जल रहा है। तो यहाँ Biometric ओटीपी का ऑप्शन आते हैं, तो हम यहाँ Biometric पे क्लिक करते हैं और अंगूठा लगा करके कस्टमर का, और थोड़ा सा यहाँ प्रोसेस लेंगे।
और जैसे यहाँ सक्सेसफुली करके ऑप्शन हमें मिल जाते हैं, देख सकते हैं हम यहाँ से अपना कैमरा ऑफ कर दिए हैं थोड़ा दिखाने के लिए। तो देख सकते हैं e K Y C authentication successful करके ऑप्शन आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ ई के वाई सी जो है सक्सेसफुल हो चुका है। अब ई साइन करना है तो उसके बाद यहाँ आधार नंबर डाल करके फिर से कैप्चा पे क्लिक करेंगे और यहाँ देख सकते हैं फिर से ये ई साइन इसका कंप्लीट हो चुका है। और थोड़ा सा हमें वेट करना है, देख सकते हैं यहाँ वेट प्लीज़ वेट करके ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ देख सकते हैं हमें ये कंप्लीट हो चुका है, ट्रांजैक्शन मेरा हो चुका है सक्सेसफुल और हमें NSDL की तरफ से ऑर्डर आईडी भी मिल चुका है। इसे हम स्क्रीनशॉट करके रख लिए। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। मेरा Pan Card यहाँ बन करके रेडी हो चुका है। हमारे मेल पे अभी देख सकेंगे कि आ चुके होंगे मेल, ठीक है, जो कि आपका मेल अगर आपका जो है ईमेल आईडी पे आ जाता है तो समझ लीजिए आपका Pan Card apply हो चुका है। तो चलिए हम यहाँ से अपना ईमेल आईडी के ऊपर आ जाते हैं और अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि हमें मैसेज मिला या नहीं मिला। तो देख सकते हैं हमें इंस्टेंट के इंस्टेंट मैसेज भी आ चुका है, यानी कि मेल भी आ चुका है कि मेरा Pan Card apply हो चुका है, ठीक है। एक घंटे के अंदर अंदर हमें ई Pan Card भी मिल जाएंगे और उसे हम प्रिंट करके अपने कस्टमर को भी दे सकते हैं। पाँच से सात दिन के अंदर अंदर physical PAN card postal code पे आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर आईडी चाहिए तो संपर्क ज़रूर करें।
धन्यवाद।